Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, घटना चक्र 48 हल प्रश्न पत्र की सीरीज़ में आज की इस वीडियो में सिलेबस का जो आपका अंतिम टॉपिक है, that is तालिका की व्याख्या एवं विश्लेषण। तो इसके बाद हम ग्राफ करेंगे और आज की इस वीडियो में पूरा तो तालिका से संबंधित 48 हल प्रश्न पत्र घटना चक्र में दे रखा है, सारे क्वेश्चंस को कवर करेंगे, जो कि आप 2021 के पेट के एग्जाम को भी आप इंक्लूड करेंगे। तो आप जानते हो आपके सिलेबस में दो तालिका पूछी जाएगी और प्रत्येक तालिका पर आधारित पाँच पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे। तो टोटल दस प्रश्न आएंगे और दस नंबर के होंगे। यहाँ से आपके लिए सबसे आसान नंबर जो है गेन करना आसान होता है, क्योंकि आपने सही किया तो आपको सही नंबर मिल जाते हैं। आपको एग्ज़ाम में ही मालूम चल जाता है कि आपके क्वेश्चन का आंसर सही है या गलत है। बाकी जीएस जीके में आप उतना श्योर नहीं होते हैं। तो यदि आपने टेबल तालिका मैथ रीजनिंग आपने कवर कर लिया अच्छे से, तो आप जो है तीस में तीस नंबर पाएंगे सौ में आसानी से। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं प्रश्नों को। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं दोस्तों सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। तो आज इस वीडियो के माध्यम से मास्टर वीडियो सीरीज़ में पूरा तालिका संबंधित प्रश्नों को कवर कर लेंगे। आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर यहाँ पर एक से लेकर के पाँच तक, और यह पेट 2021 का प्रश्न है आपके सामने, किस तरह पूछे गए हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं। निर्देश दिया गया है एक से पाँच दी गई तालिका के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देना है। पांच सेल्समैन दे रखे हैं A B C D E, और पांच सेल्समैनों के द्वारा प्रत्येक वर्ष यानी 2015, 16, 17, 18, 19, 20 इनमें जो सेल किए गए हैं उनका जो है वार्षिक कमीशन है ना, वार्षिक अर्ज जो कमीशन है यहाँ पर दिया गया है। तो आइए देखते हैं किस तरह के प्रश्न पूछे गए। पहला प्रश्न जो पूछा गया तालिका पर आधारित कि वर्ष 2018 में बी का कमीशन पांचों सेल्समैनों के उसी वर्ष के कुल कमीशन का लगभग कितना प्रतिशत था। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं वर्ष 2018 में बी, तो 2018 आप देखिए और बी का यहाँ पर कमीशन कितना है, अट्ठाईस हज़ार है। बी का कमीशन टोटल कितना है, अट्ठाईस हज़ार कमीशन है। तो वर्ष 2018 में बी का कमीशन पांचों सेल्समैनों के, पांचों सेल्समैन का कमीशन ए बी सी डी का देखेंगे तो टोटल कितना यहाँ पर दे रखा है। टोटल अब योग करेंगे तो यहाँ पर दिया है एक लाख छियालीस हज़ार नौ सौ साठ है। तो पांचों सेल्समैन के उसी वर्ष के कुल कमीशन का लगभग कितना प्रतिशत था, पांचों सेल्स कमीशन का कुल, तो इसका कितना होगा एक लाख छियालीस हज़ार नौ सौ साठ आप नीचे रखोगे इंटू हंड्रेड करोगे तो परसेंटेज आ जाएगा। तो टेबल तालिका हो, ग्राफ हो, इनसे संबंधित यदि आपके जोड़ गुणा घटाव गुणा भाग आ रहा है, साथ ही परसेंटेज निकालना अगर आपको आता है तो आप आसानी से कर ले जाएंगे। मैथ मेरी उतनी अच्छी है नहीं, आप लोगों की जैसी ही बिल्कुल वीक है, लेकिन आप लोगों की डिमांड थी तो कंप्लीट कराया जाता है दोस्तों। बाकी जिन लोगों की अच्छी है वो आप कवर करें। तो यहाँ पर यदि आप परसेंटेज निकालेंगे, ऊपर लिखा अट्ठाईस हज़ार है, नीचे है एक लाख छियालीस हज़ार नौ सौ साठ। तो लगभग यहाँ पर आप देखेंगे तो चौदह दूनी अट्ठाईस हो रहा है, है ना। चौदह दूनी अट्ठाईस, इसका मतलब है कि दूना से थोड़ा कम है। अब यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन दिए हुए हैं, बी है अस्सी दिया है, सी अट्ठानबे है, तो ये अपने आप में एलिमिनेट हो जाएगा वैसे भी। अब यहाँ पर इनमें से कोई नहीं दे दिया तो आपको एग्जैक्ट डाटा निकालना होगा, या इनमें से कोई नहीं है या उन्नीस दशमलव जीरो पाँच है। तो यदि आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर उन्नीस दशमलव जीरो पाँच लगभग आएगा। तो इस तरह आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो ये है घटना चक्र वालों का सोल्यूशन। यहाँ पर एग्जैक्ट जो आंसर होगा ऑप्शन डी आपका सही जवाब हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न पूछा गया कि किस सेल्समैन का वर्ष 2018 में कमीशन 2015 की तुलना में उच्चतम वृद्धि को दर्शाता है। थोड़ा बहुत आपको अपना कॉमन सेंस भी यूज करना है, कैलकुलेशन के चक्कर में आपका बहुत ज़्यादा टाइम भी जा सकता है। अब 2018 देखिए और 2015 देखिए, तो 2018 का डाटा ये है और 2015 का डाटा ये है, और आपको जो तुलना करनी है सी यानी A B C D, A B C D का ही देखना है। तो ए बी सी डी का आप देखिए यहाँ पर सत्ताईस हज़ार तीन सौ पचास है और इसके बाद 2018 में देखेंगे तो उनतीस हज़ार आठ सौ है। तो यहाँ पर इंक्रीज आप देखेंगे तो सत्ताईस हज़ार से तीन सौ पचास से कितना इंक्रीज हो रहा है, तो सत्ताईस दो उनतीस हो गया तो दो हज़ार ये हो गया और आठ सौ में से साढ़े तीन सौ घटाओगे तो कितना आएगा चार सौ पचास, यानी दो हज़ार चार सौ पचास यहाँ पर आ रहा है। दो हज़ार चार सौ पचास डिवाइड बाई सत्ताईस तीन सौ पचास। इसके बाद यहाँ पर छब्बीस आठ सौ पचास से कितना हो जा रहा है अट्ठाईस हज़ार। तो यहाँ पर कितना इंक्रीज दिखा रहा है तो छब्बीस हज़ार यानी दो हज़ार ये अट्ठाईस हुआ और दो हज़ार में से साढ़े आठ सौ घटाओगे तो यहाँ पर ग्यारह सौ पचास डिवाइड बाई छब्बीस आठ सौ पचास। यहाँ पर आप देखो सी का तो छब्बीस हज़ार दो सौ दो हज़ार पंद्रह में रहा, दो हज़ार अट्ठारह में इसका जो रहा है उनतीस हज़ार छः सौ, तो उनतीस हज़ार एक सौ, तो छब्बीस से कितना इंक्रीज हुआ है छब्बीस दो सौ से, तो इंक्रीज हुआ है छब्बीस तीन और तीन में से सौ माइनस कर दोगे तो ये आ जाएगा उनतीस सौ, उनतीस सौ डिवाइड बाई छब्बीस हज़ार दो सौ।
वहीं पर यदि आप डी का देखोगे तो सत्ताईस हज़ार आठ सौ पचास से तीन हज़ार साठ हो, तीस हज़ार साठ हो जा रहा है। तो यहाँ पर कितना इंक्रीज दिखा रहा है, तो डेढ़ सौ ये और साठ और दो दो नहीं दो सौ दस यानी बाईस सौ यहाँ पर आ जाएगा आपका दस। डिवाइड बाई कितना कर दोगे दोस्त, तुलना करना है सत्ताईस हज़ार आठ सौ पचास से, सत्ताईस हज़ार आठ सौ पचास। अब यहाँ पर परसेंटेज निकालोगे जिसमें ज़्यादा इंक्रीज दिखेगा वही उच्चतम वृद्धि वाला हो, ठीक है। तो इंटू हंड्रेड सब में कर दोगे तो कितना परसेंट इंक्रीज हुआ आपको निकल कर आ जाएगा, ठीक है। तो आपकी इनका आप सोल्यूशन आप देख सकते हैं, वही यहाँ पर किया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे ए का जो निकाला गया है वो बढ़ोतरी कितनी हुई है, तो उनतीस हज़ार सत्ताईस हज़ार तीन सौ पचास रहा, उनतीस हज़ार आठ सौ हुआ तो वही निकल के आया, ठीक है। तो इन्होंने निकाला नहीं जो आया था आपका। तो इस तरह आपको कल लेना है, ठीक है, सी और डी का। तो यहाँ पर उच्चतम जो वृद्धि होगी, यदि आप कॉमन सेंस से भी लगाते तो सबसे ज़्यादा आपको देखने को जो मिल रहा है वो छब्बीस दो सौ से यहाँ पर सीधे उनतीस एक हज़ार हो जा रहा है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा, option is the correct answer. PDF आपको इसकी टेलीग्राम पर मिल जाएगी, टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किए हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मैथ है तो यदि आपको पीडीएफ मिल जाएगी तो आपके लिए और आसानी हो जाएगी। वीडियो के माध्यम से यहाँ पर आप देखते चलिए किस तरह आपको सॉल्व करना है, क्योंकि जिनकी मैथ कमज़ोर उनको समझ में थोड़ा कम आएगा। और यहाँ पर कुछ और भी कॉमन सेंस वाली बात करेंगे, इससे आपको कैलकुलेशन ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी बुक वालों ने तो अपना निकाला है सब जोड़ गांठ के अच्छे से, ठीक है। अब यहाँ पर यदि आप अंतर निकालेंगे तो देख रहे हैं सी का जो है उनतीस हज़ार, यहाँ पर उनतीस सौ जो है वृद्धि है, यहाँ पर बाईस सौ है, यहाँ पर ग्यारह सौ पचास है, ठीक है। अगर तुलना भी करेंगे तो ज़्यादा सबसे ज़्यादा आपको यहीं पर दिख रहा है सी का। तो यदि आप सी आंसर लगाएंगे तब भी आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न पूछा गया तीसरा कि निम्न में से किस वर्ष में किसी भी सेल्समैन द्वारा अर्जित उच्चतम और न्यूनतम कमीशन का जो अंतर है वह अधिकतम है। प्रश्न को पढ़िए, किस वर्ष में किसी भी सेल्समैन द्वारा अर्जित उच्चतम और न्यूनतम कमीशन, किस वर्ष में किसी भी सेल्समैन द्वारा। ऑप्शन यहाँ पर आपको दिया हुआ है सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस। तो आप सत्रह के लिए आप देखेंगे तो सत्रह का आप यहाँ पर देखिए सबसे हाईएस्ट कौन सा है, सबसे हाईएस्ट है उनतीस हज़ार आठ सौ। तो उनतीस हज़ार आठ सौ आप लिख लेंगे दो हज़ार सत्रह का, दो हज़ार सत्रह का, ठीक है। तो हाईएस्ट यहाँ पर क्या हुआ उनतीस हज़ार आठ सौ। और न्यूनतम यहाँ पर देख रहे हैं तो न्यूनतम कौन सा है सबसे कम, सबसे कम यहाँ पर दोस्त है पच्चीस हज़ार दो सौ। तो पच्चीस हज़ार दो सौ आप माइनस कर लीजिए अंतर। यही तो बोला गया प्रश्न में, सेल्समैन द्वारा अर्जित उच्चतम और न्यूनतम कमीशन का अंतर अधिकतम किसमें होगा। इन दोनों का अंतर यदि आप करेंगे तो अंतर कितना आएगा, छः दो आठ, यानी यहाँ पर छियालीस सौ आ गया। इस तरह दोस्त आप ऑप्शन में दिया अट्ठारह तो अट्ठारह भी कर लीजिए आप दो हज़ार अट्ठारह का।
क्योंकि ऑप्शन ही देख के करना है। पंद्रह का आपको तुलना ही नहीं करनी है, सोलह का भी नहीं करना, सत्रह, अठारह, उन्नीस का, बीस का ही देखना। तो 2018 का हाईएस्ट देखिए यहाँ पर अमाउंट कितना है, तीस हज़ार साठ है। तो तीस हज़ार साठ आप लिखिए और मिनिमम जो माइनस है उसको कर दीजिए माइनस। मिनिमम देखिए कितना है यहाँ पर, तो यहाँ पर जो मिनिमम है वो कितना है यहाँ पर, अट्ठाईस हज़ार माइनस कर लीजिए आप। तो यहाँ का अमाउंट कितना आ रहा, दो हज़ार साठ। इस तरह आप 2019 का निकाल लीजिए दोस्त। 2019 का हाईएस्ट कितना है यहाँ पर, उनतीस हज़ार आठ सौ आपको हाईएस्ट दिख रहा है। तो उनतीस हज़ार आठ सौ आप लिखिए और माइनस कर लीजिए मिनिमम। मिनिमम कितना यहाँ पर, चौबीस हज़ार छः सौ, ये सबसे कम वाला है, तो चौबीस हज़ार छः सौ आपने लिख लिया। दोनों का अंतर कितना होगा, चौबीस पाँच उनतीस, छः दो आठ, यानी बावन सौ। इसी तरह आप बीस का कर लीजिए दोस्त, दो हज़ार बीस का। दो हज़ार बीस का देखिए सबसे हाईएस्ट यहाँ पर अमाउंट किसका है, तो यहाँ पर जो हाईएस्ट अमाउंट है यहाँ पर बत्तीस हज़ार वाला है, तो आप लिखेंगे बत्तीस हज़ार, बत्तीस हज़ार। सबसे इसमें माइन मिनिमम कौन सा है, एक सत्ताईस, तो सत्ताईस हज़ार वाला ही माइनस सबसे कम है, तो सबसे कम वाला कर लेंगे और दोनों का अंतर कर लेंगे। यही तो दिया है कि न्यूनतम कमीशन का अंतर, तो इन दोनों का अंतर कितना आएगा, सत्ताईस पाँच बत्तीस, यानी यहाँ पर पाँच हज़ार आ रहा है। तो यहाँ प्रश्न क्या पूछा है कि किसी भी सेल्समैन द्वारा अर्जित उच्चतम और न्यूनतम कमीशन का अंतर, तो उच्चतम और न्यूनतम कमीशन का आपने अंतर निकाल लिया। अंतर अधिकतम है, अधिकतम कौन सा है इसमें आप देख लिए, छियालीस सौ बड़ा है कि दो हज़ार साठ बड़ा है या बावन सौ या पाँच हज़ार। तो यहाँ पर आप कहेंगे बावन सौ वाला क्या है, बड़ा है, पाँच हज़ार दो सौ है, तो दो हज़ार उन्नीस वाला है, तो दो हज़ार उन्नीस यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा। तो केवल और केवल कैलकुलेशन का खेल है दोस्त, चाहे टेबल हो चाहे ग्राफ। टेबल में तो आप थोड़ा कैलकुलेट करेंगे, ग्राफ वगैरह तो आप थोड़ा देख लें, ग्राफ देख के ही आंसर आ जाते हैं, तो बिल्कुल आसान आएंगे। इसी तरह आपको कैलकुलेशन करनी है, ठीक है। तो आप बस देखते चलिए, समझते चलिए कैसे क्या करना है, जिनकी बहुत वीक है। बाकी यहाँ पर आपको पीडीएफ सोल्यूशन का जो बुक का है वो मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर वही किया गया है, यहाँ पर सबसे मिनिमम सबसे अधिकतम जो है 2019 का है, ऑप्शन बी सही जवाब है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न आपके सामने पूछा गया, प्रश्न नंबर चार, कि 2019 में सेल्समैन डी द्वारा, वर्ष 2019 आप देखेंगे और सेल्समैन डी का देखेंगे, तो 2019 में सेल्समैन डी द्वारा जो अर्जित कमीशन है कितना यहाँ पर है, उनतीस हज़ार आठ सौ, उनतीस हज़ार आठ। दो हज़ार उन्नीस में डी द्वारा अर्जित कमीशन ए द्वारा अर्जित कमीशन का लगभग कितना प्रतिशत है, तो आपको ए द्वारा अर्जित कमीशन का लगभग, यानी ए द्वारा का, तो इसका मतलब ए से तुलना करनी, तो ए का कितना है यहाँ पर चौबीस हज़ार छः सौ, ये हो गया डी का और ये हो गया ए का। ए का कितना है दोस्त, चौबीस हज़ार छः सौ।
तो ए का कितना परसेंट है भाई? पहले चौबीस सौ साठ रहा, ए का चौबीस सौ साठ है, डी का है उनतीस हज़ार आठ सौ। ए कह रहा हमारा चौबीस हज़ार छः सौ है, डी कह रहा ना हमारा उनतीस हज़ार आठ सौ कमीशन है। तो डी तुलना कर रहा है कि तुम्हारे से ना, जो तुम ए हो, तुम्हारे से हमारा कितना परसेंट अधिक है, और यहाँ पर पूछा कितना प्रतिशत। तो आप देख रहे हैं अगर हंड्रेड परसेंट करेंगे तो ऐसे चौबीस हज़ार छः सौ आ जाएगा, चौबीस हज़ार छः सौ हंड्रेड परसेंट। इसके बाद उनतीस हज़ार आठ सौ है, तो यदि आप परसेंट निकालेंगे इंटू हंड्रेड कर देंगे, इसके बाद जो आपका प्रश्न का उत्तर आएगा वो हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा होगा। तो हंड्रेड परसेंट से अगर ज़्यादा होगा, कॉमन सेंस आपको करना, कैलकुलेट वैलकुलेट नहीं करना, क्योंकि आपके सामने ऑप्शन दे रखे हैं बावन परसेंट, इक्कीस परसेंट या अट्ठारह परसेंट या इनमें से कोई नहीं। तो हंड्रेड परसेंट से सिंपल सी बात ज़्यादा है, तो आप इनमें से कोई नहीं लगा देंगे आंसर। कैलकुलेट करने के चक्कर में लगेंगे तो एक सौ इक्कीस दशमलव वन थ्री परसेंट करके आएगा, ठीक है। तो इस तरह आपको कैलकुलेट नहीं करना, आपके सामने ऑप्शन है, ऑप्शन देख के आगे बढ़ना है, अपना समय बर्बाद नहीं करना है कैलकुलेशन में। एक कॉमन सेंस लगाया कि एक सौ सौ परसेंट से ज़्यादा है, ऑप्शन में है नहीं, इनमें से कोई नहीं, that's answer. ऐसे किया जाएगा एग्जाम में, कैलकुलेशन में बझना नहीं है, जहाँ ज़रूरत वहीं पे कैलकुलेट आप कीजिएगा। बाकी ये कैलकुलेशन आपके सामने है, option is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न पूछा गया पाँच नंबर कि सेल्समैन सी द्वारा अर्जित कमीशन पिछले वर्ष की तुलना में अधिकतम वृद्धि दर्शाता है, किस वर्ष में? उन्नीस सौ अट्ठारह सत्रह, सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस दे रख। तो सोलह सत्रह अट्ठारह और उन्नीस की आपको देखना, तुलना करनी है। किसकी? सेल्समैन सी। तो सी का यहाँ पर सोलह के देखिए सत्ताईस सत्ताईस हज़ार आठ सौ है, सोलह में कितना है? सत्ताईस हज़ार आठ सौ है। इसके बाद सत्रह का देखिए अट्ठाईस हज़ार दो सौ है। अट्ठारह का देख लो भाई, अट्ठारह का कितना है? उनतीस हज़ार एक सौ है। बीस, हाँ उन्नीस का देख लो, उन्नीस का कितना? उनतीस हज़ार चार सौ। इसके बाद आपने देख लिया सबका कमीशन। अब इस यहाँ पर पूछा गया अधिकतम पिछले वर्ष की तुलना में अधिकतम वृद्धि। अब पिछले वर्ष से तुलना कीजिए, अब 2019 का अगर तुलना करेंगे तो 2018 में कितना? उनतीस हज़ार एक सौ था, तो यहाँ पर तीन सौ रुपये की वृद्धि दिख रही। अब अट्ठाईस हज़ार दो सौ कमीशन रहा 2017 में, अट्ठारह में कितना हो गया तो अट्ठारह में कितना बढ़ा, और सीधे यहाँ पर नौ सौ रुपये की वृद्धि दिख रही है। इसके बाद 2016 और 17 में देखेंगे, तुलना करेंगे तो सोलह में ये कमा रहे थे सत्ता सत्ताईस हज़ार आठ सौ और सत्रह में इनको मिला अट्ठाईस हज़ार दो सौ मिला, तो कितने की वृद्धि दिख रही है यहाँ पर? सत्रह में छः सौ रुपया की। अब 2016 के यदि देखेंगे तो 2015 में इनको कितना मिला है? 2015 देखिए भाई छब्बीस हज़ार दो सौ। अब छब्बीस हज़ार दो सौ दो हज़ार पंद्रह में रहा है, छब्बीस हज़ार दो सौ। वृद्धि कितनी हुई? छब्बीस हज़ार दो सौ सीधे सत्ताईस हज़ार आठ सौ इनको कमीशन मिला। तो वृद्धि कितने की दर्शा रहा है? तो छब्बीस से सीधे जो है ये छब्बीस से सत्ताईस हो गया तो एक हज़ार ये बढ़ा और दो सौ से आठ सौ हुआ, छः सौ बढ़ा, तो यानी सोलह सौ वृद्धि यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो आप देखिए 2019 में तीन सौ रुपया बढ़ा, 2018 में नौ सौ, दो हज़ार सत्रह में छः सौ, लेकिन ये 2016 का देखेंगे ना तो यहाँ सोलह सौ की वृद्धि है। तो option D is the correct answer, option D यहाँ सही जवाब बन जाएगा। तो इस तरह आपको कैलकुलेट करना है दोस्त, यहाँ पर आप देख सकते हैं। बढ़ते हैं आगे। तो एक तालिका वाला पांच प्रश्न कंप्लीट हो गया। दूसरी तालिका देखिए, दूसरी तालिका आधारित प्रश्न है। दी गई तालिका सारणी का ध्यानपूर्वक अध्ययन करना, नीचे दिए गए प्रश्नों का आपको उत्तर देना है। प्रश्न नंबर छः पूछा गया है, छः से लेकर दस तक करना पांच प्रश्न। तो दिया गया है यहाँ पर विभिन्न महीनों में चार शेयर ब्रोकर हैं, यानी चार जो शेयर मार्केट के जो दलाल है ब्रोकर यहाँ पर। खुले खातों की संख्या है ना, तो शेयर ब्रोकर दे रखे हैं, एंजल शेयर ब्रोकर है, शेर खान है, जेरोधा है और ट्रेडबुल है। एंजल के द्वारा जो खोला गया खाता रहा है मई में वो 25 खोला गया, इस तरह यहाँ पर दिए गए हैं। जून में 28 खाते खोले, फिर वन पैंतीस, अगस्त में पैंसठ खोले, सितंबर में 55, और इस तरह यहाँ पर मंथली दिया है। तो देखिए प्रश्न पूछा जा रहा है कि अगस्त में खुले खातों की संख्या जून में खुले खातों की संख्या से लगभग कितने प्रतिशत कम या ज़्यादा थी। अब आप देखिए अगस्त में खुले खातों की संख्या, अगस्त में खुले खातों की संख्या आप जोड़िए तो अगस्त वाला क्या कितना है, पैंसठ प्लस तीस प्लस पैंतीस और प्लस पचास, कितनी होगी संख्या, पैंसठ प्लस पैंतीस सौ और पचास तीस अस्सी, एक सौ अस्सी। खुले संख्या हो गई। जून में खुले खातों की संख्या जून वाला ऐड कर लीजिए, ये जून दिया हुआ है। जून का कितना है दोस्त, जून का होगा अट्ठाईस प्लस अट्ठारह प्लस पैंतालीस और प्लस बयालीस। अब इसको ऐड करो आप, यहाँ पैंतालीस दिया, यहाँ अगर पैंतालीस होता तो नब्बे हो जाता, तो पैंतालीस पैंतालीस नब्बे, तीन यहाँ पर माइनस कर लो क्योंकि ऑलरेडी तीन जुड़ गया तो पंद्रह हो गया, तो नब्बे पंद्रह एक सौ पाँच प्लस अट्ठाईस कितना होगा, एक सौ तैंतीस, है ना। कुछ इसी तरह जल्दी जल्दी जोड़ते हैं। तो ये आपने देख लिया, ये जून का है और ये अगस्त का है आपका, और दोनों की तुलना कर देना है। से किसे, जून से तुलना, जून में खुले खातों की संख्या से, तो जून वाला है कितना, एक सौ तैंतीस है, और इसी से तुलना करनी है। एक सौ तैंतीस से कितना ज़्यादा है, तो एक सौ अस्सी है, माइनस एक सौ तैंतीस कर लो तो जो ज़्यादा आएगा अमाउंट आ जाएगा, इंटू हंड्रेड कर लोगे तो पचास तीस अस्सी होता है, तीन और माइनस कर लो तो सैंतालीस बट्टे कितना होगा, एक सौ तैंतीस इंटू हंड्रेड। तो एग्जैक्ट जो अमाउंट आएगा यही आंसर होगा, एक सैंतालीस बटे एक सौ तैंतीस है, इंटू हंड्रेड है, ठीक है। तो कितना आ रहा है, सैंतालीस सौ भागे एक सौ तैंतीस, जो आएगा वही आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर ऑप्शन आपको देखना है, देखो तेरह तेरह चौको बावन, तो यहाँ पर सैंतालीस लगभग लिखा है, तो ये ऑप्शन तो हो गया नहीं, ख़त्म कर दिया आपने ऑप्शन इसको। तो इसका मतलब तीन बार जाएगा, तो तीन बार जाएगा तो कितना आएगा, तैंतीस तिया निन्यानबे यानी तीन सौ निन्यानबे, तो चार सौ सत्तर है, तो यहाँ कितना आ जाएगा, इकहत्तर, एक जीरो उतारेंगे। अब सात सौ दस है तो लगभग कितनी बार जाएगा, तो यहाँ पर एक सौ तैंतीस है, तो यदि आप तेरह पचे पैंसठ करोगे, तेरह छंग अठहत्तर कर दोगे तो छः बार तो जाएगा नहीं, तो पाँच बार लगभग जाने की उम्मीद है, ठीक है। तो पाँच बार यदि लेके जाते हैं तो पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह एक सोलह और पाँच एकम पाँच एक छः, तो लगभग पैंतीस आ रहा है और पैंतीस दशमलव समथिंग आएगा, तो चौंतीस तो होगा नहीं, तैंतीस होगा नहीं, यही आंसर हो जाएगा। इस तरह आपको निकालना होता है एग्जाम में, ज़्यादा पॉइंट के चक्कर में नहीं बचना है, आपके पास समय कम होता है। एग्जामिनर बस आपका एग्जाम दिमाग चेक करना चाह रहा है कि है तुम एलिजिबल हो आगे आने वाले एग्जाम के लिए कि नहीं। आगे बढ़ते हैं, बाकी इसका सोल्यूशन आपको मिल ही जाएगा पीडीएफ, ठीक है। ये देखिए आपके सामने है, इस तरह आपको मिल जाएगा, यही कैलकुलेशन यहाँ पर की गई है, समथिंग करके आएगा। बढ़ते हैं आगे, सातवां प्रश्न। सातवां है कि मई से सितंबर तक एंजल में खुले खातों की संख्या से, अब ये संख्या निकालो, से जीरोधा में खुले खातों की संख्या का अनुपात। आप देख रहे हैं केवल और केवल कैलकुलेट करवा रहे हैं एग्जाम वाले बस, पेपर सेटर आपसे बस कैलकुलेट, आपको कैलकुलेट करना आता कि नहीं। मई से सितंबर देखिए दोस्त, यहाँ पर किसमें, एंजल में खुले खातों का, एंजल में देखिए ये है पच्चीस प्लस कितना होगा, अट्ठाईस प्लस पैंतीस प्लस पैंसठ प्लस पचपन, तो एंजल का जोड़ लो, है ना, एंजल का कितना है पच्चीस, तो यहाँ पर देखिए पैंसठ और पैंतीस हो जाएगा सौ, या दिन की थोड़ा और वीक है वो इकाई दहाई करके जोड़ लें अपना। देखो पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह और आठ तेईस, तेईस पाँच अट्ठाईस, आठ लिखो, दो दो चार तीन सात छः तेरह पाँच अट्ठारह और दो बीस कर लो, तो दो सौ आठ आ गया एंजल का। अब इसी तरह जीरोधा का जोड़ लो, जीरोधा में खुले खातों की संख्या तीस प्लस पैंतालीस है, तीस प्लस पैंतालीस पचहत्तर, पचहत्तर प्लस पचास एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस प्लस पैंतीस एक सौ साठ प्लस चालीस दो सौ सा, दो सौ हो जाएगा।
और यहाँ पर इन दोनों का अनुपात आप निकाल लो, अनुपात कितना आ जाएगा, तो अनुपात आप देखेंगे अगर आप दो से डिवाइड कर देंगे तो 104 ऊपर, 108 ऊपर होगा, दो से चार, हाँ दो से करेंगे तो आपका हो जाएगा 104, 104 बटे सौ। और यहाँ पर देखेंगे तो आपका आंसर आ ही गया ये वाला। भाई सौ से डिवाइड कर दो कितना आएगा, दो अंक बाद दशमलव लग जाएगा, तो one point zero four answer, option is the correct answer. इस तरह कैलकुलेट करना है, यहाँ पर देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आठवां प्रश्न है कि किस शेयर ब्रोकर में, यानी जो एंजल, शेर खान, जीरोधा, ट्रेडबुल दे रखे हैं, किस शेयर ब्रोकर में खुले खातों की औसत संख्या महत्तम है। यानी इनको जोड़ लो, सबके सबके खातों को जोड़ो, तो एंजल का जोड़ लो, शेर खान, जीरोधा, एंजल को जोड़ो फटाफट कितना आएगा। अभी इनका जोड़े तो 208 था और जीरोधा का जो रहा है वह 200 था। इनके भी जोड़ लो भाई, शेर खान और ट्रेडबुल के, तो बाईस, बाईस प्लस अट्ठारह चालीस, चालीस और प्लस बत्तीस बहत्तर, और बहत्तर और प्लस इन दोनों को कर दो पचहत्तर, बहत्तर प्लस पचहत्तर, बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस, तीन एक सौ सैंतालीस, तो एक सौ सैंतालीस आया। इसी तरह नीचे का जोड़ लो यहाँ पर, तो साठ और पचास एक सौ दस हो जाएगा, एक सौ दस प्लस पैंतालीस एक सौ पचपन, और एक सौ पचपन प्लस पैंतालीस दो सौ होता है, तो इसको पैंतालीस मान लोगे तो यहाँ तीन कम हो जाएगा, तो एक सौ पैंतालीस, एक सौ पचपन प्लस पैंतालीस हुआ दो सौ, और यहाँ तीन कम हुआ यानी दो सौ तैंतीस आ जाएगा जोड़ने पर, दो सौ तैंतीस यानी बत्तीस, ठीक है। तो इस तरह आप जोड़ लेंगे तो यहाँ पर अब इनका आप क्या करेंगे, खुले खातों की औसत निकालेंगे। औसत ना निकालो क्योंकि किसी में सब में मंथ बराबर ही है भाई, पाँच महीने ये भी सब बराबर ही हैं, तो आप एक बार पाँच से डिवाइड करो, फिर जाके आप उसका औसत निकालो, फिर तुलना करो। तो सबसे पाँच से डिवाइड करना, तुलना क्यों करना, इन्हीं में देख लो जो सबसे ज़्यादा वही आंसर हो जाएगा आपका। तो यहाँ पर ट्रेडबुल का सबसे ज़्यादा दिख रहा दो सौ बत्तीस, option B is the correct answer, ठीक है। अब बुक का सोल्यूशन देखेंगे तो बड़ा लंबा कैलकुलेशन किए हैं, डिवाइड पाँच किए फिर औसत किए, ये करना नहीं है आपको, क्योंकि ऑलरेडी जब पाँच से सबको डिवाइड ही करना है तो तुलना काहे करनी, यही तुलना कर लो, यही आंसर हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पर कोई मंथ का अगर खाता ना खोला होता तब तो तुलना में दिक्कत होती, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर आपका सेम ही आएगा ट्रेडबुल, इतना कैलकुलेट करने की कोई ज़रूरत नहीं। आगे बढ़ते हैं दोस्त, अगला प्रश्न पूछा गया कि ट्रेडबुल में खुले खातों की संख्या का औसत, ट्रेडबुल में खुले खातों की संख्या का औसत शेर खान में खुले खातों की संख्या के औसत का लगभग कितना प्रतिशत कम या ज़्यादा था। अब यहाँ पर आपको तुलना करनी है ट्रेडबुल। ट्रेडबुल का आपने जोड़ा था अभी दोस्त, कितना आया था यहाँ पर 232 था टोटल योग, और यहाँ पर शेर खान का जोड़ी कितना आया था? एक सौ सैंतालीस जोड़ टोटल। अब यहाँ पर औसत निकालना है क्योंकि औसत की तुलना करना है ना, खातों की संख्या के औसत का लगभग कितना प्रतिशत कम या ज़्यादा था। यहाँ पर डायरेक्ट आपको तुलना नहीं करनी है, औसत निकाल लो। तो यहाँ पर कितना औसत आएगा भाई? पाँच महीने का है, मई से लेकर सितंबर, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच से आप फटाफट डिवाइड कर दो दोनों को। पाँच से अगर डिवाइड करोगे एक सौ सैंतालीस को तो पाँच दुनाई दस, चार आया, पाँच नौ पैंतालीस करोगे दो आएगा, पॉइंट लगाओगे पाँच चौक बीस। इसी तरह इसको कर लो, इसका औसत यानी पाँच से डिवाइड किए तो पाँच चौक बीस हुआ, तीन बचा, फिर पाँच छक तीस, फिर दो बचा, फिर पॉइंट लगाए पाँच चौक बीस कर दिए। तो इस तरह आप डिवाइड कर दे पाँच से उतना आंसर हो। अब क्या करना आपको, शेर खान में खुले खातों की संख्या औसत आपने निकाल लिया। अब ये लगभग ज़्यादा या कम है यहाँ पर बताना है। किसके? शेर खान में खुले खातों की संख्या के औसत का लगभग, शेर खान वाला कितना है? उनतीस दशमलव चार है, तो उनतीस दशमलव चार से ही आपको तुलना करनी है। तो उनतीस दशमलव चार करेंगे नीचे, ऊपर कितना करेंगे, तुलना में अंतर कितना भाई, कितना बढ़ा छियालीस, तो छियालीस माइनस छियालीस दशमलव चार माइनस करोगे उनतीस दशमलव चार इंटू हंड्रेड करोगे, तो उनतीस और छियालीस में कितना डिफरेंस आ रहा है, सत्रह का, तो कितना हो जाएगा सत्रह डिवाइड बाई उनतीस दशमलव चार गुणे सौ, यही आंसर हो जाएगा आपका जो आएगा। ठीक है, तो कितना सत्रह बटे उनतीस दशमलव चार इंटू हंड्रेड किया आपने, ठीक है, कितना किया सत्रह डिवाइड बाई उनतीस दशमलव चार गुणे सौ। तो इसको आप अगर भाग देंगे तो इसको आप कितना लिख सकते हैं, यहाँ सत्रह सौ कर देंगे, सौ अगर हटाएंगे तो सत्रह सौ होगा, अगर दशमलव भी हटाएंगे तो एक सौ सत्तर होगा ये, है ना, एक सौ सत्तर डिवाइड बाई कितना दो सौ चौरानबे। अब यहाँ पर आंसर देखिए साठ परसेंट दिया, फिर पैंतालीस, फिर सत्तावन, पचास, इस तरह दिया है। तो यदि आप दो सौ चौरानबे यदि आधा कर दोगे, दो सौ चौरानबे का आधा करो कितना होगा, तो सत्ताईस, चौरानबे का आधा सत्ताईस हो गया और दो सौ का आधा सौ, तो एक सौ सत्ताईस। तो दो सौ चौरानबे का आधा होता है एक सौ सत्ताईस, आधा का मतलब कितना भाई, पचास परसेंट, सीधी सी बात। लेकिन अमाउंट कितना यहाँ पर एक सौ सत्तर है, एक सौ सत्ताईस नहीं है। अगर आप लगभग इक्यावन परसेंट निकालोगे तो उनतीस दशमलव यहाँ पर चार जोड़ दोगे, इसमें ऐड कर दोगे, तो तब भी तो एक सौ सत्तर नहीं हो रहा। कहने का मतलब इक्यावन परसेंट से भी ज़्यादा अमाउंट है एक सौ सत्तर परसेंट। कैसे निकालोगे, ऐसे तो निकालोगे। अब दिमाग में आया आपके आंसर, कैलकुलेट नहीं करना आपको ज़्यादा, परसेंटेज परसेंटेज नहीं निकालना है। अब ये इक्यावन परसेंट से भी ज़्यादा हो रहा है, तो इसका मतलब पचास वाला भी नहीं होगा, पैंतालीस भी नहीं होगा, साठ भी नहीं होगा, क्योंकि साठ अगर साठ परसेंट निकालो कितना हो जाएगा, छः चौक चौ, छः नवाई चौवन दो छप्पन और छः दुनाई बारह पाँच सत्रह, कहने का मतलब एक सौ छिहत्तर दशमलव चार आ रहा है, इसका साठ परसेंट, तो साठ वाला आंसर भी नहीं होगा, तो यही आंसर आपका आंसर ये हो जाएगा, ठीक है, डी। अब अपने दिमाग में वहाँ ऑप्शन इसे कैलकुलेट करेंगे तो जल्दी कर लेंगे, यहाँ बता रहे इससे टाइम लग रहा होगा आपको, तो यहाँ पर इस तरह आंसर आप निकालेंगे, डी आंसर करेक्ट होगा, ठीक है। बाकी आप कैलकुलेट करना चाहें पॉइंट टू पॉइंट भाग दें, सब कुछ करें तो करिए, कोई दिक्कत नहीं, इस तरह आप निकाल सकते हैं। उनतीस का पहाड़ा पढ़िए, पढ़ते रहिए, ठीक है। तो ये जो बता रहे हैं ऐसे करना दोस्त बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए। आगे बढ़ते हैं, है ना। तो अपने हिसाब से जिस तरह आपके सामने प्रश्न होगा उस तरह आपको अपना दिमाग चलाना है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से किस महीने में खुले खातों की संख्या की औसत महत्तम है। तो मई का देख लो, जोड़ लो कितना आएगा, कितना होगा भाई, पैंतीस और प्लस पच्चीस होता है साठ, प्लस तीस नब्बे और बाईस, ये हो जाएगा एक सौ बारह। इस तरह आपको अगस्त का ऐड करना है, अगस्त वाला, तो अगस्त कितना है, पैंसठ प्लस पैंतीस हो गया सौ, और सौ प्लस तीस और पचास एक सौ अस्सी। इसी तरह आपको सितंबर का करना है, तो सितंबर का दो साठ प्लस चालीस सौ हुआ और पैंतालीस प्लस पचपन सौ यानी दो सौ हो गया आपका। इसी तरह आपको जून कर लेना है, तो जून का जोड़ लो, पैंतालीस दुनाई नब्बे और प्लस पंद्रह, भाई तीन यहाँ हमने भेज दिया, ठीक है। तो पैंतालीस दुनाई नब्बे प्लस पंद्रह एक सौ पाँच और प्लस अट्ठाईस एक सौ तैंतीस। महीने में खुले खातों की संख्या की औसत, औसत का मतलब यहाँ पर देखो जोड़ना सभी को बराबर ही है, कितने कितने हैं ब्रोकर यहाँ पर, चार हैं, एक दो तीन चार, चार हैं, तो आप चार से सबको डिवाइड करो, फिर उसके बाद डिवाइड करने के बाद फिर तुलना करो, सबको चार से ही डिवाइड करना है तो तुलना डिवाइड क्यों करेंगे, यहीं पे तुलना कर लो, वही आंसर आपका हो जाएगा। क्योंकि एक बार सबको चार से फिर भाग दो, फिर तुलना करो, तो सबको चार से ही भाग देना है, तो यहीं पर तुलना कर लो, वही आंसर सेम हो जाएगा महत्तम। तो इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, सबसे बड़ी संख्या यहाँ पर आपको दिख रही सितंबर की दो सौ, यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब इन्होंने आपको बताया है खुले खातों की संख्या का औसत निकालो, फिर महत्तम करो, आंसर अल्टीमेटली आपको सितंबर ही आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्त। अगला यानी दस प्रश्न हो गए, यानी पहले पाली के जो प्रश्न पूछे गए कंप्लीट होते हैं। अब दूसरी पाली में जो पूछा गया देखते हैं। फिर 2021 में आपके सामने टेबल दी हुई है। निम्न तालिका में चार व्यक्ति ए बी सी डी सप्ताह के विभिन्न दिनों पर वस्तुओं की बिक्री कर रहे हैं और आपके सामने जो प्रश्न पूछे गए हैं देखिए यहाँ पर। प्रश्न है कि सोमवार को डी द्वारा बेची गई वस्तु शनिवार को सी द्वारा बेची गई वस्तु का कितना प्रतिशत थी। तो सोमवार को डी द्वारा बेची गई वस्तु सोमवार है और सोमवार को डी द्वारा बेची गई वस्तु कितना है यहाँ पर बीस।
तो सोमवार वाला यहाँ पर डी के कितना हो गया, बीस हो गया। और शनिवार को सी द्वारा, तो शनिवार पकड़िए और सी पकड़िए, ये पैंतालीस, तो इनका है पैंतालीस। तो शनिवार को सी द्वारा बेची गई जो पैंतालीस वस्तु का कितना प्रतिशत थी, यानी पैंतालीस का कितना प्रतिशत है बीस, तो बीस बटे पैंतालीस आप करोगे इंटू हंड्रेड करोगे, तो पाँच नवा पैंतालीस और पाँच चौक बीस, तो कितना है चार सौ बटे नौ, तो नौ चौक छत्तीस, फिर चार आएगा। इस तरह आप पहाड़ा पढ़ते चले जाएंगे, नौ चौक छत्तीस, नौ चौक छत्तीस, चौवालीस दशमलव चौवालीस करके आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्त, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया, अगला प्रश्न पूछा गया कि बी सी डी, देखिए द्वितीय पाली में पूछा गया भाई प्रश्न है कि बी सी डी द्वारा क्रमशः सोमवार, मंगलवार और शनिवार को, तो बी वाला सोमवार, सी वाला मंगलवार, डी वाला शनिवार को। तो यहाँ पर बी का जो सोमवार का अमाउंट है कितना है, बी, बी पकड़ो सोमवार कितना पैंतालीस, मंगलवार कौन है, सी है, तो सी कहाँ गए, सी है ये, और मंगलवार है इनका अमाउंट अड़तालीस, प्लस अड़तालीस करोगे, प्लस शनिवार को कौन है, डी है, तो शनिवार को डी पकड़ो, ये है शनिवार और ये है डी, चालीस। तो तीन से डिवाइड किया, आंसर क्या आएगा, औसत निकालना भाई, तीन वस्तुएं तीन से डिवाइड, तो इनका जोड़ लो, पैंतालीस दुनाई नब्बे, तीन इधर खिसका दो तो नौ चार तेरह, एक सौ तैंतीस, एक सौ तैंतीस बटे तीन जो आएगा ये आंसर हो जाएगा। तीन चौक बारह, एक आया तो तीन चौक बारह, एक आया तीन त्रिका नौ किया, तीन त्रिका नौ, इस तरह आप चलता रहेगा। तो चौवालीस दशमलव तीन तीन यहाँ पर आंसर होगा, ऑप्शन डी। अब जो आसान है उसको कैलकुलेट कर लो, जो नहीं आसान उस पर थोड़ा दिमाग लगा के ऑप्शन से गेस करो। गेस इन द सेंस मतलब कि तुक्का नहीं लगाना है, दिमाग लगा के काम करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर आप देख सकते हैं, घटना चक्र का इस तरह किया है, बहुत आसान। आगे बढ़ो। अब वीडियो को लाइक कर दिए, थोड़ा थोड़ा शेयर कर देना। इसको मेहनत करके थोड़ा पीपीटी बनाया गया इसका, वरना एक पेज से नहीं हो पाता। आपके सामने टेबल होता है, उसके बाद प्रश्न होता है तो ज़्यादा अच्छा लगता है। डायरेक्ट वीडियो से पढ़ाता तो वो ऊपर नीचे होता उसी में स्क्रीन भी। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दो दोस्त, है ना। चलो अगला है आपका सप्ताह के सभी चार दिनों में, अर्थात सोमवार, मंगलवार, शुक्रवार, शनिवार, डी वस्तु की बिक्री की तुलना, डी वस्तु ये है, बी वस्तु की बिक्री में कितने प्रतिशत की वृद्धि आई। तो डी का पहले जोड़ लो आप, डी का कितना आएगा, कितना आएगा, बीस बीस चालीस हो गया और चार तीन बारह, एक सौ बीस, छः एक सात, एक सौ सात।
और चार तीन बारह नहीं, एक सौ सत्ताईस होगा। और आप करोगे क्या, अब डी का हो गया टोटल और बी का निकालो भाई। बी का देखो कितना है, पैंतालीस प्लस पचास है, पैंतालीस प्लस पचास हुआ कितना, पंचानबे, पंचानबे प्लस यहाँ पर अट्ठाईस है तो बीस ले लो, एक सौ पंद्रह हुआ, एक सौ पंद्रह आठ एक सौ तेईस हुआ और एक सौ तेईस प्लस चालीस एक सौ तिरसठ हुआ, है ना। जोड़ लेना अपना, ऐसे ही होगा, ठीक, बस जोड़ सही आ रहा है, बस अपने अपने दिमाग में कैलकुलेट कर लो। बाकी आपको पीडीएफ मिल ही जाएगा, बस यहाँ पर वीडियो बनाने का मतलब थोड़ा आप थोड़ा देख लो किस तरह एग्जाम कैलकुलेट करना वगैरह है। तो डी की बिक्री की तुलना में बी, बी का देख रहे हैं एक सौ तिरसठ, तो कितना वृद्धि दर्शा रहा है, एक सौ सत्ताईस से एक सौ तिरसठ हो रहा। तो परसेंट कैसे निकालोगे, एक सौ सत्ताईस की तुलना करना आपको सत्ताईस से, तो एक सौ तिरसठ माइनस करोगे, माइनस एक सौ सत्ताईस इंटू हंड्रेड करोगे तो सत्ताईस माइनस तिरसठ माइनस सत्ताईस कितना आ जाएगा, सत्ताईस दूना चौवन, नौ सात सोलह, यानी छत्तीस, छत्तीस गुणे सौ डिवाइड बाई एक सौ सत्ताईस। अब यहाँ पर आप देखो, अगर एक सौ सत्ताईस का अगर आप बीस परसेंट लग, यहाँ दो करो बीस परसेंट, इसको एलिमिनेट करना है, लगभग बीस परसेंट पढ़ो पहाड़ा, तो अगर एक सौ सत्ताईस का बीस परसेंट करोगे तो इसका बीस परसेंट कितना होना चाहिए, बारह दुनाई चौबीस, सात दुनाई चौदह, यानी पच्चीस दशमलव चार आएगा इसका बीस परसेंट। जबकि ये छत्तीस है तो इसका मतलब बीस परसेंट से बहुत ज़्यादा है, तो ये ऑप्शन तो होगा नहीं, ना तो अट्ठारह होगा ना उन्नीस। अब आपके पास दो ऑप्शन, एक अट्ठाईस परसेंट एक नौ परसेंट है, तो हाईएस्ट वाला ले लो आप, देख लो उनतीस वाला चेक, तो नौ परसेंट अगर एक सौ सत्ताईस का निकालो कितना आएगा, नौ सते तिरसठ, नौ दूना अट्ठारह, तो नौ सते तिरसठ, नौ दूना अट्ठारह और अट्ठारह छः कितना हुआ चौबीस, नौ एक कम नौ दो ग्यारह, तो नौ परसेंट आ गया ग्यारह दशमलव तिरालीस। दोनों को जोड़ लो, तो दोनों को जोड़ोगे पच्चीस और ग्यारह क्या आप अपने आप में छत्तीस से ज़्यादा ही हो जा रहा है, छत्तीस तिरासी आ रहा है, जो कि आपके पास छत्तीस ही दिए हैं, तो इसका मतलब ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब होगा। इस तरह आपको कैलकुलेट करना है एग्जाम में फटाफट। बाकी आप भाग देना चाहें तो तीन सौ छत्तीस सौ डिवाइड बाई एक सौ सत्ताईस करिए, जैसे आपका जल्दी जैसे आप कर सकें। ठीक है दोस्त, बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है चौदह नंबर, सोमवार को बेची गई वस्तुओं की औसत। तो सभी वस्तुओं के औसत की बात की गई है। सोमवार को देख लो यहाँ पर चालीस प्लस पैंतालीस पचासी प्लस पच्चीस एक सौ दस प्लस ये बीस एक सौ तीस। इसके बाद है शुक्रवार को बेची गई वस्तुओं के, ठीक है, तो इनका औसत और इनके बीच का औसत, तो भाई शुक्रवार को जोड़ लो, पच्चीस प्लस अट्ठाईस तिरपन प्लस पंद्रह अड़सठ प्लस इकतालीस, तो छः चार दस एक सौ अड़सठ का मतलब यहाँ पर एक सौ नौ हो जाएगा टोटल। तो अड़सठ प्लस इकतालीस एक सौ नौ हुआ।
के मध्य का अंतर, इनके औसत के मध्य का अंतर, औसत का मतलब यहाँ पर कितनी वस्तु, चार है तो चार से आप डिवाइड करोगे सभी को, तो जो आंसर आएगा उन दोनों का अंतर, या आप सिंपल इसको माइनस कर लो, डिवाइड चार्ज कर दो, आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। तो 130 है, 109 है, दोनों का डिफरेंस 21 आएगा, चार से डिवाइड करोगे तो चार पंच बीस हो जाएगा, चार दूना आठ, चार पंच बीस, पाँच दशमलव दो पाँच। ऑप्शन यहाँ बी आपका सही जवाब होगा। तो जितनी जल्दी आपका दिमाग काम करे कैलकुलेशन में, आगे बढ़ते हैं दोस्त, बाकी आप यहाँ देख सकते हैं। चलिए वैसे निकाला, आगे देखो। तो सेकंड पाली का यहाँ पर टेबल का अगला जो पूछा गया पांचवा प्रश्न, यानी इस टेबल पर आधारित, मंगलवार को ए द्वारा बेची गई वस्तु, मंगलवार ले लो, ए द्वारा बेची गई वस्तु पैंतीस है, तथा शनिवार को सी द्वारा बेची गई वस्तु का अनुपात, तो तथा शनिवार को सी द्वारा पैंतालीस अनुपात निकालना इन दोनों को, तो निकाल लो भाई अनुपात कितना, पैंतीस पैंतालीस का है, पाँच सत पैंतीस, पाँच नौ पैंतालीस, सात नौ का रेशियो होगा, ऑप्शन सी सही जवाब है। बढ़ते हैं आगे। सेकंड पाली में दो तालिका, यानी पहली तालिका का प्रश्न हो गया कंप्लीट, अगला अगली तालिका पर आधारित पांच प्रश्न। दी गई तालिका सारणी का ध्यानपूर्वक अध्ययन करना है और नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना। भारत में 2010 से 17 के मध्य फसलों का उत्पादन है विभिन्न गेहूं, चावल, बाजरा, मक्का, जौ, दाल, आलू। ये वर्ष दिए हैं, आगे देखते हैं प्रश्न पूछे गए जो। तो प्रश्न पूछा गया कि इनमें से किस फसल में, भाई गेहूं, चावल, बाजरा, मक्का, जौ, दाल, आलू दिया है, तेरह से लेकर के सत्रह तक, ये है आपका 2013 और ये है 2017, यानी 2013 से लेकर के 17 तक बात की जा रही है। इनके मध्य उत्पादन में लगातार वृद्धि दर्ज की गई है। तो किस फसल में देख लो आप, गेहूं की तुलना करो, गेहूं पहले इकहत्तर सौ बारह, फिर यहाँ पर देखो कम हो गया, तो लगातार वृद्धि है नहीं यहाँ पर, है ना, तो ये हो गया ख़त्म, गेहूं वाला आपको लेना ही नहीं है। अच्छा गेहूं ऐसे भी आपके ऑप्शन में नहीं। बाजरा देख लो, दाल और जौ, मक्का, तो बाजरा देख लो भाई सात सौ अस्सी से ग्यारह सौ दस हुआ, फिर ग्यारह सौ, अच्छा तेरह से करना है तो यहाँ से दे लो, ठीक है, तो ग्यारह सौ दस लियो, फिर ग्यारह सौ साठ हुआ, फिर बढ़ा चौदह सौ पचास हुआ, फिर चौदह सौ साठ, तो लगातार यहाँ पर वृद्धि आपको देखने को मिल रही है। इसके बाद तो बाजरा आपने देखा इसमें तो है ही है, तो यही होगा आंसर। दाल वाला भी देख लो आप, ये तीन सौ दस से फिर तीन सौ सत्तर फिर घट गया, तो यहाँ पर वृद्धि का जो कंटिन्यूस रहा क्या है, यहाँ पर टूट गया। इसके बाद आप देखो मक्का का, मक्का और जौ का देख लो तो 200 फिर दो सौ सोलह, एक सौ साठ, ये लगातार वृद्धि नहीं दर्जा दर्शा रहे हैं। फिर चालीस से नब्बे गया कांटा, फिर कांटा फिर एक सौ दस हुआ, फिर पचहत्तर, फिर घट गया। तो लगातार वृद्धि आपको केवल और केवल बाजरे वाले में दिख रहा है, यहाँ पर लगातार बढ़ोतरी है। तो ऑप्शन यहाँ पर बाजरा आपका सही जवाब ऑप्शन ए होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दिए गए यहाँ पर इस तरह आप यहाँ देखो वृद्धि। चलिए दोस्त आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका 2010-11 से और 2010-11 ये है 2016-17 की अवधि में के मध्य आलू का औसत उत्पादन, आलू को आपको ले लेना है, ये है आलू 2011 से लेकर 16-17 यानी पूरा आपको ऐड कर लेना है और पूरा ऐड कर लेना है और जितना ईयर का है एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात से आप डिवाइड कर देना है। ठीक है, तो बहुत आसान इसको कर लेना है। पूरा ऐड करेंगे, सात से डिवाइड करेंगे, आंसर आपका यहाँ पर सी सही जवाब बनेगा। अब इतना तो कैलकुलेशन करना ही होगा। आगे देखो, अगला प्रश्न पूछा गया कि 16 और 17 के मध्य इनमें से किस फसल के उत्पादन में पिछले वर्ष की तुलना में गिरावट दर्ज की गई। गिरावट पिछले वर्ष की तुलना में कौन कौन सी फसल दी है, तो 2016-17 को आपको पकड़ना है। ये है 2016-17 यानी अंतिम वाला की बात की जा रही है। अंतिम में यहाँ पर आलू दिया है तो आलू को चेक करना है आपको। चावल है तो चावल वाला ये हो गया। बाजरा है, बाजरा को पकड़ो। इसके बाद जौ है तो जौ वाला कहाँ ये है। और तुलना करनी है आपको पिछले वर्ष की तुलना में गिरावट। तो पिछले वर्ष की तुलना में पिछला देख लो 826 से चावल को लेना है, 826 से 812 है। तो यहाँ पर चावल में क्या है, 826 से 12 और यहाँ पर गिरावट दर्ज की रही, माइनस है। आलू का देखोगे तो आलू 425 यहाँ पर बढ़ोतरी है। इसके बाद जौ का चेक करोगे तो एक सौ साठ से 216 हो जा रहा है, तो ये भी प्लस में ही है। इसके बाद आपका बाजरा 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 को देखो 1450 से 1460, तो ये भी प्लस में है कि गिरावट चावल में ही है आपकी। तो भैया चावल यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं। आलू का उत्पादन 2015-16 में, ये है आलू आपका, और 2015-16 का उत्पादन आपको देखना है। 2015-16 यानी 400 वाला अमाउंट, तो 2015-16 का हुआ ये कितना है 400। 2010-11 का अंदाजन कितना गुना है, 2010-11 आप लोगे तो 210 है, तो 2010 कितना है 210।
तो 210 का ये चार सौ ना लगभग कितना गुना है? तब दो गुना तो होगा नहीं, क्योंकि अगर 420 होता तब तो दो गुना होता, तो बी और सी अपने आप ख़त्म। ठीक है, तो अंदाज़ा नहीं लगभग पूछा जा रहा, अगर 19 यानी 1.9 गुना है तो भाग दे के देख लो, है ना, सिंपली भाई 210 करोगे, अगर 9 गुना और ले जाओगे तो इक्कीस नवैया एक सौ उन्नीस, ठीक है, तो इक्कीस नवैया एक सौ एक सौ निन्यानवे होगा, माफ़ कीजिएगा, दो सौ दस, ठीक है, तो एक सौ निन्यानवे यहाँ ऐड करो, एक सौ निन्यानवे, ठीक है, तो इक्कीस नवैया कितना हो, नौ दूनी अट्ठारह होगा, नौ एक कम नौ, एक सौ नवासी होगा, ठीक है, तो दो सौ नौ और एक सौ नवासी कितना हो जाएगा, आठ एक नौ, दो एक तीन, तो कहने का मतलब यहाँ पर तीन सौ नवासी आ रहा है, तो लगभग यही आपका आंसर यहाँ पर हाईएस्ट होगा, तो एक सौ नब्बे करके आएगा आपका, तो नौ पॉइंट ज़ीरो फाइव करके, ठीक है, तो एग्जैक्ट आंसर आपका यही हाईएस्ट निकालोगे यही आ जाएगा। भाई ये तो आएगा नहीं क्योंकि ये कम ही हो जा रहा है, ये जब ये बाहर जा रहा है तो इसको लेने की क्या ज़रूरत, यही आंसर होगा आपका। Answer is the correct answer. आगे बढ़ते हैं दोस्त, लगभग यहाँ दिया है, चलो भैया आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न नंबर है बीस, गेहूं उत्पादन में किस वर्ष के दौरान गिरावट दिखाई दी? गेहूं उत्पादन पकड़ना 2016, 17, 14, 15, 15, 16, तो 16 17 दिया, 16 17 यहाँ पर देखो कहाँ है, ये है आपका 16 17 गेहूं का देखो यहाँ पर किस वर्ष में गिरावट, भाई उनहत्तर बारह रहा है, छिहत्तर हुआ तो सोलह सत्रह में तो प्लस में है, प्लस में है। इसके बाद दिया है चौदह पंद्रह, चौदह पंद्रह को देख लो, चौदह पंद्रह में गिरावट हुई है क्या? अब तेरह चौदह में सात हज़ार छप्पन रहा है, हाँ यहाँ पर गिरावट है, यही माइनस यहाँ पर आंसर होगा। और भी चेक कर लो क्रॉस, है ना। पंद्रह सोलह का देख लो भाई, अड़सठ रहा है, उन्ना उन्ना अड़सठ से उनहत्तर बारह हो रहा, तो यह प्लस हो रहा पंद्रह सोलह वाला, तो ये प्लस हो गया। तेरह चौदह का देख लो, तेरह चौदह ये है, तो ये तेरह चौदह वाला ये है सात हज़ार छप्पन, तो सात हज़ार छप्पन सात पहले सात हज़ार एक सौ बारह रहा, अब उत्पादन हुआ सात हज़ार छप्पन तो कम हुआ। अच्छा यहाँ पर दो आंसर आ रहा क्या, एक्सक्यूज मी। चलिए हाँ एक प्रश्न डिस्प्यूटेड रहा होगा पिछली बार, ठीक है, तो यहाँ पर विकल्प में दिया गया है, यदि प्रश्न में दिया होता सर्वप्रथम कब गिरावट दिखाई, तो सबसे पहले अगर पूछा जाता तो इन दोनों के अकॉर्डिंग आंसर क्या, सबसे पहले जो आता तेरह चौदह वाला आता, क्योंकि आयोग ने आंसर डी को माना है सही, ठीक है, बाकी दोनों में तो ये डिस्प्यूटेड वाला रहा है प्रश्न पिछली बार का, क्योंकि दोनों आंसर यहाँ पर सही हो रहे हैं, यहाँ पर बी और डी जो है वो सही है। चलिए तो यहाँ पर पहली पाली और दूसरी पाली का जो प्रश्न रहा है पेट के द्वारा वो कंप्लीट होता है। अब जो इस बुक में दिए गए हैं उनको देखते हैं।
यूपी ट्रिपल एस सी युवा कल्याण विकास दल अधिकारी में पूछा हुआ प्रश्न। निम्नांकित रेखाचित्र वर्ष 2017-18 में चार उत्पादों के विक्रय के बारे में विवरण दर्शाता है। वर्ष दिए हैं सत्रह अट्ठारह, उत्पाद दिए हैं चार। पूछा क्या जा रहा भाई? दोनों वर्षों में यानी सत्रह और अट्ठारह में उत्पाद वन, उत्पाद टू के औसत विक्रय। तो उत्पाद वन का औसत कितना होगा? अट्ठाईस प्लस चौंसठ, अट्ठाईस प्लस चौंसठ डिवाइड बाई टू बराबर कितना होगा? इसका आधा हो जाएगा चौदह और चौदह इसका आधा हो जाएगा बत्तीस, तो बत्तीस और चौदह छियालीस होगा। उत्पाद टू ले लो, तेईस प्लस पचपन, तेईस प्लस पचपन डिवाइड बाई टू, ये हो जाएगा पचपन पाँच तीन आठ पाँच दो सात, तो अठहत्तर डिवाइड बाई दो इज इक्वल टू, तो इज इक्वल टू होगा आपका चालीस दूना अस्सी, उनतालीस हो जाएगा। और लिखा है, ठीक है, दोनों वर्षों के उत्पाद तीन और चार, उत्पाद तीन और चार, सत्रह प्लस छियालीस डिवाइड बाई टू, सत्ताईस प्लस छिहत्तर डिवाइड बाई टू, कितना आएगा? सात छः तेरह, तिरपन दस तिरसठ, तिरसठ बटे दो, और ये हो जाएगा सत्ताईस प्लस छिहत्तर, तो छिहत्तर प्लस चौबीस सौ हो गया, एक सौ तीन हो गया, और प्लस दो यानी डिवाइड बाई टू, तो यहाँ पर आ गया आपका चारों का औसत। और आपको अनुपात किसका ज्ञात करना है? उत्पाद वन और उत्पाद टू, तो ये हो गए और, ठीक है, और लिखा हुआ है, तो यानी छियालीस, छियालीस आपको क्या करना है, छियालीस का प्लस उनतालीस, इसका यानी अनुपात यानी डिवाइड करेंगे, अनुपात कितना होगा आपको, और अनुपात कितना किसका, दोनों तीन और चार का, तीन का कितना है तिरसठ बटे दो प्लस डिवाइड बाई कितना एक सौ तीन बटे दो है, ठीक है। तो इसी तरह आपको करना है, इन दोनों का जो रेशियो निकाल लेना है, उनतालीस प्लस छियालीस नौ सौ नौ छः पंद्रह यानी पचासी आ जाएगा, और तिरसठ प्लस एक सौ तीन, तिरसठ प्लस एक सौ तीन एक सौ छाछठ डिवाइड बाई टू कितना होगा, आठ आठ सोलह, तीन तीन छः तिरासी, तो पचासी अनुपात तिरासी, option is the correct answer, ठीक है। इस तरह आपको कर लेना है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है बाईस से लेकर के सत्ताईस तक निम्न तालिकाएं दिए हैं, ठीक है। तो यूपी ट्रिपल एस सी ग्राम विकास अधिकारी में पूछा हुआ प्रश्न है तालिका का। निम्न तालिका में किसी कंपनी द्वारा अपनी स्थापना के बाद के वर्षों में निर्मित एलसीडी की बिक्री दी गई है। पिछले वर्षों में कंपनी द्वारा बेचे गए एलसीडी के विभिन्न आकारों की संख्या हज़ार में दी है, ठीक है। तो ये चालीस इंच वाली है, पचास इंच, पचपन, साठ है, पैंसठ है और सत्तर, पचहत्तर ये है। और ये आकार है इंच की, और यहाँ पर जो विभिन्न आकारों की संख्या है तो चालीस इंच वाली दो हज़ार बारह में बत्तीस बेची गई, इस तरह यहाँ पर दिया हुआ है।
प्रश्न है दोस्त कि किस वर्ष में एलसीडी का अधिकतम संख्या बेची गई? किस वर्ष में? तो यहाँ पर 12 से लेकर 17 यहाँ पर देखोगे तो जो है छः दिए हैं, लेकिन आपको चार को ही जो है तुलना करना है। तेरह, चौदह, सत्रह, सोलह का पूछा है। तो यहाँ पर तेरह को निकाल लो, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, जिसमें जो ज़्यादा हो जोड़ लो। भाई बारह, दो हज़ार बारह कितना बेचोगे? एलसीडी का आकार पूछा है, अधिकतम संख्या बेची तो चाहे चालीस इंच वाली, पचास इंच वाली, टोटल एलसीडी बत्तीस प्लस बयालीस, इस तरह जोड़ोगे, टोटल अमाउंट कर लोगे, इस तरह आपको तुलना करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2012 का देख लोगे, तेरह को, चौदह, सत्रह, सोलह, चौदह, सत्रह को देख लो, सोलह को देख लो, चाहे पंद्रह करो, कोई दिक्कत नहीं। अब इन्होंने कैलकुलेट किया है, दिखाया है, क्योंकि आपको तुलना इन्हीं में करनी है तो इन्हीं करो आप, ज़्यादा नहीं, ठीक है। तो कैलकुलेट आप करेंगे तो यहाँ पर आपका देखेंगे दो हज़ार बारह में एक सौ उन्नीस बेची गई, एक सौ अस्सी तेरह में, चौदह का भी देखना आपको दो सौ चौबीस है, ठीक है। तो 2014 आपको देखना है, 2014 का और तेरह का, तो एक सौ अस्सी, दो सौ चौबीस, दो हज़ार सोलह का देखिए दो सौ इकतालीस है और 2017 का है दो सौ बासठ, तो सबसे ज़्यादा दो सौ बासठ दिख रहा है, यानी 2017 की बात की जा रही है। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही जवाब है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न, अगला क्या पूछा गया कि सभी छः वर्षों की कुल बिक्री में किस आकार की एलसीडी की संख्या अधिकतम रही है। तो ये सभी छः वर्ष दिए हैं। अब यहाँ पर पूछा है किस आकार की, अब सब आकार का अलग अलग जोड़ोगे, इस तरह आपको जोड़ना है, बत्तीस प्लस तिरालीस प्लस चौवन प्लस इस तरह करके जोड़ना है, जिसमें सबसे ज़्यादा आएगा वही अधिकतम होगी। तो यहाँ पर आपको सबको नहीं जोड़ना है, चार को ही जोड़ लो, साठ वाला देख लो, पचास, पचपन और चालीस वाला, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह जोड़ना है। अब साठ वाला अगर आप देखेंगे तो साठ इंच वाला यहाँ पर दो सौ सैंतालीस हज़ार की बात की जा रही है। पचास इंच वाली यहाँ पर देखेंगे तो दो सौ अड़तीस हज़ार, चालीस इंच वाली देखेंगे तो चालीस इंच की दो सौ सतहत्तर हज़ार और पचपन इंच की अगर बात करेंगे तो पचपन वाला कहाँ है, ये है आपका दो सौ पैंतालीस। तो इनमें आपको सबसे ज़्यादा क्या है, दो सौ सतहत्तर, दो सौ अड़तीस, दो सौ पैंतालीस, दो सौ सैंतालीस, कौन सा है? तो चालीस इंच वाली आपको ज़्यादा दिख रही दो सौ सतहत्तर, तो ऑप्शन सी सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, अगला पूछा गया किस वर्ष में बेचे गए एलसीडी की कुल संख्या में से बेचे गए पचपन इंच के एलसीडी का प्रतिशत अधिकतम था। तो केवल और केवल ये जोड़ने के लिए अपना दे देते हैं पेपर में, बाकी सब लोग जोड़ लेंगे, है ना, टाइम टेकिंग के लिए बजाने के लिए दे देते हैं टेबल तालिका वगैरह। अब देखो इसमें जोड़ो आप, किस वर्ष में बेचे गए एलसीडी की कुल संख्या में से बेचे गए पचपन इंच के एलसीडी का प्रतिशत अधिकतम।
तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अब 2012 के अगर देखोगे तो बत्तीस प्लस चौबीस प्लस ग्यारह प्लस छब्बीस प्लस ग्यारह प्लस आठ प्लस सात, इस तरह जोड़ोगे तो एक सौ उन्नीस आएगा टोटल। अब एक सौ उन्नीस जो पचपन इंच वाली है कितनी है एलसीडी, तो ग्यारह की है। तो भाई ये ग्यारह का रेशियो पूछना है तो ग्यारह का इस तरह आप सबका कर लोगे। यहाँ पर जो आएगा चौंतीस के करोगे छियालीस, इस तरह आपको करना है। तो जो सबसे ज़्यादा हो जाएगा वही आंसर यहाँ पर होगा। अब आइए देख लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पचपन इंच के एलसीडी, ठीक है, तो ये टोटल योग जो है एक सौ उन्नीस होगा। बत्तीस प्लस चौबीस प्लस ग्यारह प्लस छब्बीस प्लस ग्यारह, इस तरह आप जोड़ेंगे तो एक सौ उन्नीस आएगा। अब इसमें जो है पचपन इंच वाला कितना है, तो ग्यारह है, तो ग्यारह हज़ार ये एलसीडी है ना इंची। तो इस तरह यहाँ पर एक सौ उन्नीस में ग्यारह कितना परसेंट है, नौ दशमलव चार। इस तरह आपको निकालना है। तो 2016 आप देखो कहाँ पर है, 2016 का कितना आ रहा है, बीस दशमलव तीन परसेंट। दो हज़ार सोलह कितना यहाँ पर, दो हज़ार सोलह उनचास है और इसका जो टोटल योग है कितना है, दो सौ इकतालीस है। तो दो सौ इकतालीस में उनचास कितना परसेंट है, वही यहाँ पर किया गया है। 2015 का यदि देखेंगे तो 2015 का कितना है, इक्कीस दशमलव बयालीस है। 2014 का, 2014 का बीस दशमलव तिरपन आ रहा है इस तरह, और 2017 का कितना आएगा, बीस दशमलव इकसठ। तो यहाँ इन चारों में सबसे ज़्यादा कौन सा है, यहाँ पर आपको इक्कीस वाला सबसे ज़्यादा दिख रहा है, कौन सा है, 2015 का। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सही जवाब है। बढ़ते हैं आगे। अगला है कि सभी छः वर्षों में कुल बिक्री न्यूनतम किस साइज की L C D T V की है। सभी छः वर्षों में 2012-13 से लेकर कुल बिक्री न्यूनतम किस साइज, तो इनमें आपको देखना सत्तर इंच वाली, सत्तर इंच वाली ये हो गई टोटल, इन टोटल इसको कर लो। इसके बाद पचास इंच वाली है तो पचास इंच वाली आपकी ये हो गई, इसको आप जोड़ लो टोटल। पैंसठ इंच वाली है तो पैंसठ वाला टोटल कर लो और पचहत्तर वाला भी टोटल कर लो आप। जो सबसे कम वाला होगा वही आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सत्तर इंच वाली, सत्तर इंच वाला जोड़ा गया कितना टोटल चौवालीस चौरासी हज़ार है। पचास इंच वाला आप देखेंगे तो पचास वाला दो सौ अड़तीस आ रहा है और पैंसठ वाला टोटल यानी पैंसठ वाला ये योग टोटल, तो पैंसठ वाला टोटल योग कितना आ रहा है, एक सौ ग्यारह हज़ार और पचहत्तर इंच वाला आ रहा है आपका बासठ। तो इन चारों में सबसे ज़्यादा कौन सा दिख रहा है आपका, दो सौ अड़तीस हज़ार वाला। तो दो सौ अड़तीस कौन सा इंच वाला, पचास। तो ऑप्शन यहाँ पर सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है। और यहाँ पर अच्छा, यहाँ पर पूछा है सबसे कम न्यूनतम वाला, तो इन चारों में न्यूनतम कौन सा है, बासठ ये है, ग्यारह, दो सौ चौरासी, तो बासठ वाला नहीं पचहत्तर इंच वाला सबसे कम। तो सबसे ज़्यादा पूछा जाता तो पचास वाला यहाँ होता सबसे कम यानी डी, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्त।
अगला प्रश्न है, किस वर्ष में बेचे गए कुल एलसीडी टीवी की संख्या में से बेचे गए 60 इंच के एलसीडी टीवी का प्रतिशत अधिकतम था? तो इस तरह यहाँ पर आपने देखा, पिछली बार 55 इंच वाला पूछा था, अब इस बार यहाँ पर पूछ लिया 60 इंच वाला। तो ऐसे आप देखिए, पहले जब आपके पास पेपर आए और इस तरह अगर देख रहे हैं कि जोड़ जोड़ने गांठने वाला इतना दे दिया है पूरा पूरा, तो आपको फटाफट जो है ऊपर नीचे सब जोड़ लेना, ऐसे जोड़ लेना है, ऐसे जोड़ के अपने पास रख लेना है पेपर में, और फटाफट ताकि आप आंसर वहाँ पर कर सकें जल्दी जल्दी। ठीक है, तो इसी तरह यहाँ पर भी करना है आपको। अब यहाँ पर पैंसठ इंच वाला आप देखिए, साठ इंच वाला आप देखिए, यह है साठ इंच का। अब टोटल जोड़िए, है ना, बत्तीस प्लस चौबीस प्लस ग्यारह प्लस छब्बीस प्लस ग्यारह प्लस आठ प्लस सात, तो टोटल आएगा एक सौ उन्नीस। तो जो वही था, है ना, टोटल योग आप अगर किए रहेंगे तो चाहे पैंसठ पूछा जाए चाहे सत्तर, तो पैंसठ वाला यदि आप देखें, वो माफ़ कीजिए साठ वाला, तो साठ वाला यहाँ पर छब्बीस आ रहा है, तो छब्बीस ऊपर लिखोगे, परसेंट निकाल लोगे। इसके बाद अड़तीस करोगे, टोटल योग अड़तीस वाला कर लोगे। इस तरह आपको पूरा करना है। और यहाँ पर सबसे अधिकतम प्रतिशत वाला देखोगे तो 2016 का कितना है, 2016 का सत्रह पर दशमलव समथिंग है, 2015 का यहाँ पर सोलह दशमलव समथिंग है, 2012 का देखोगे तो 2012 का यह है इक्कीस दशमलव चौरासी है और 2014 का बीस है। तो यहाँ पर इक्कीस वाला सबसे अधिकतम यही पूछा है, तो यहाँ पर आपका कौन सा ईयर होगा, 2012 सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर अगला प्रश्न पूछा गया कि बेचे जाने वाले 50 इंच और 70 इंच की एलसीडी की कुल संख्या के बीच अंतर क्या है। तो इन 50 इंच वाले को जोड़ लो टोटल और 70 इंच वाले को जोड़ लो टोटल, और इन दोनों के बीच का अंतर निकाल लो, आंसर हो जाएगा आपका। ठीक है, तो भाई 50 इंच वाला कौन सा ये है, चौबीस प्लस पैंतीस प्लस छियालीस प्लस करके ये आ गया दो सौ अड़तीस टोटल यहाँ पर। और सत्तर इंच वाला टोटल कितना आ रहा है, चौरासी। इन दोनों का अंतर निकालो, एक सौ चौवन हज़ार आंसर ऑप्शन सी। तो इस टेबल पर आधारित सत्ताईस तक कंप्लीट हो गया। आगे बढ़ते हैं, अगला अट्ठाईस से बत्तीस साल करना इस टेबल पर आधारित प्रश्न है। टेबल देख लो, नीचे दी गई सारणी में किसी परीक्षा के दो विषय इतिहास और अंग्रेजी की बात की गई है। इतिहास के अभ्यर्थी और अंग्रेजी के अभ्यर्थी हैं। सारणी का अध्ययन करना है, प्रश्नों का उत्तर आपको देना है। चलिए, प्रश्न पूछा जा रहा है कि इतिहास में अधिकतम अभ्यर्थियों को किस सीमा में अंक प्राप्त हुए। अधिकतम अभ्यर्थियों को, इतिहास में अधिकतम अभ्यर्थियों को। तो अब आप चार्ट देखिए, लिखा हुआ है कि 20 अंक से कम, तो बी का 20 अंक से कम का मतलब क्या भाई? भाई एक से लेकर के या जीरो से लेकर के कितना, उन्नीस तक।
उन्नीस तक, ज़ीरो से लेकर के उन्नीस अंक तक पाने वाले इतिहास के अभ्यर्थियों की संख्या आठ है। यही तो बोला जा रहा है, बीस से कम मतलब उन्नीस तक। इसके बाद बीस से कम, यानी माफ़ कीजिए, तेईस, हाँ, तीस से कम कितना यहाँ पर दिया हुआ है? बीस। बीस अभ्यर्थी हैं इतिहास में जो कि तीस से कम पाने वाले हैं। तो भाई ज़ीरो से लेकर के उन्नीस तक जो है आठ ऑलरेडी मिले हैं, तो ये जो आठ अभ्यर्थी हैं बीस वाले में तो शामिल ही हैं। मान लो आपकी क्लास में तीस अभ्यर्थी हैं क्लास में, अब तीस स्टूडेंट हैं, अब उनमें से आप कह रहे हैं कि जो उन्नीस बच्चे हैं ना, यानी जो आठ बच्चे हैं, आठ आठ बच्चे कितने पाए हैं? उन्नीस नंबर तक पाए हैं इतिहास में। और तीस से कम मान लो उनतीस, तीस से कम कितने बच्चे होंगे? उनतीस। और उनतीस जो बच्चे हैं वो बीस अंक पाए हैं, यानी उनतीस अंक जो है वो कितने पाए हैं? बीस बच्चे। तो उनतीस अंक तक बीस बच्चे पाए। भाई उनतीस अंक तक उन्नीस वाले भी तो इसमें उनतीस वाले में शामिल होंगे। भाई कोई कह रहा हमारा अट्ठाईस नंबर है, कोई कह रहा हमारा उनतीस तक है हाईएस्ट, कोई अट्ठाईस कह रहा, कोई हमारा कह रहा हमारा बीस ही नंबर है, कोई कह रहा हमारा अट्ठारह नंबर है। तो ऑलरेडी इसमें शामिल है वन उनतीस बच्चों में, यानी बीस बीस बच्चों में। तो इस तरह आप निकालोगे यहाँ पर दोस्त, तो बीस से कम वाले तो आठ बच्चे हो गए और तीस से कम वाले बीस, तो ये आठ वाले ऑलरेडी इसमें शामिल होंगे, यानी बीस से कम पाले इसमें बीस बच्चों में आठ बच्चे इसमें शामिल होंगे। तो ऑलरेडी आप कहोगे कि बीस से लेकर के, एक्सक्यूज मी, हम्म, ज़ीरो से लेकर के उन्नीस तक आठ बच्चे और बीस से लेकर के तीस से कम अर्थात उनतीस तक, तो उनतीस तक कितने होंगे? बीस माइनस बीस, बीस माइनस आठ, चालीस से कम अर्थात क्या भाई तीस से लेकर के आप चालीस तक यानी उनतालीस तक बात करोगे तो उनतालीस यहाँ पचास हैं, तो पचास वाले ऑलरेडी क्या है, इन पचास बच्चों में ये बारह बच्चे ये शामिल होंगे, आठ इधर बीस, तो ये टोटल बीस होंगे, तो पचास माइनस बीस तो बारह इधर हो गया और तीस बच्चे ये हो गए। इसके बाद पचास से कम अर्थात कितना, उनचास तक, तो चालीस से लेकर के उनचास तक जो अभ्यर्थी हैं, पचहत्तर माइनस पचास कर दोगे तो पचहत्तर माइनस पचास तो पच्चीस बच्चे ये होंगे जो कि चालीस और उनचास के बीच जो है इन्होंने अंक प्राप्त किए हैं इतिहास। और तीस बच्चे जो है उनतालीस और चालीस, तीस और उनतालीस के बीच में पाए। तो यहाँ पर वन, बीस उनतीस की बात की गई है, बीस उनतीस वाले आठ बच्चे आ रहे हैं। तीस और उनतालीस के बीच कितने बच्चे आ रहे हैं? यहाँ पर तीस आ रहे हैं। तीस और उनतालीस नंबर पाने वाले तीस बच्चे हैं। चालीस और उनचास के बीच यहाँ पर पच्चीस बच्चे होंगे। पचास उनचास, तो पचास और उनसठ, तो पचास से कम तो उनसठ साठ से कम वाले यानी पचास से अधिक, तो पचास से लेकर के उनसठ तक कितने आएंगे? नब्बे माइनस पचहत्तर इज इक्वल टू पंद्रह। तो यहाँ पंद्रह है, ये तीस है, ये आठ है, ये पच्चीस, ज़्यादा किस में है? तीस वाला, तो उनतालीस, तीस उनतालीस यहाँ पर नंबर वाले जो बच्चे होंगे तीस यहाँ पर अधिकतम है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब होगा। बढ़ते हैं आगे दोस्त, अगला है उनतीस नंबर पूछा गया, अभ्यर्थियों का जो निष्पादन है वह अंग्रेजी में बेहतर रहा, यह सत्य है कि असत्य है कि अंशतः पूर्णतः सत्य है कि पूर्णतः असत्य है, ये सब पूछा गया है आपके सामने। तो इतिहास वाले कुल अभ्यर्थियों को जोड़ लो, अंग्रेजी वाले कुल जोड़ लो। इतिहास में टोटल जो अभ्यर्थी हैं वो तीन सौ तिरालीस हैं। अंग्रेजी में कुल अभ्यर्थियों की संख्या कितनी होगी? दस बत्तीस तो ऐड करोगे तो ये हो जाएगा तीन सौ सत्तानवे। तो अंग्रेजी में कितने बच्चे यहाँ पर अधिक हो रहे हैं आप देखोगे तो चौवन बच्चे जो है वो अंग्रेजी में अधिक बच्चे हैं, ज़्यादा हैं। तो अंग्रेजी लेने वाले जो बच्चे हैं तीन सौ सत्तानवे क्लास में, और यहाँ पर तीन सौ तिरालीस जो है इतिहास में रहे हैं। और ये अगर अंक का यहाँ पर डिफरेंस देखोगे तो अंकों में जो डिफरेंस है बच्चों का यहाँ पर देखो तो यहाँ पर इतिहास और अंग्रेजी में यहाँ पर दस है तो बीस से कम पाने वाले यहाँ पर दो का डिफरेंस आ रहा है। और यहाँ पर भी क्या है, बत्तीस और बारह यानी कि यहाँ पर डिफरेंस होगा बारह का, और यहाँ पर कितना होगा बीस का, और यहाँ कितना होगा दस का, और यहाँ कितना होगा पाँच का। टोटल जोड़ लो भाई, बारह दो चौदह बीस चौंतीस, चौंतीस दस चौवालीस पाँच उनचास, और ये भी तो पाँच डिफरेंस है, पाँच और जोड़ो चौवन। तो चौवन बच्चे ही क्या है गेन कर रहे हैं, तो बात तो बराबर यहाँ पर दिख रही है, तो निष्पादन बेहतर नहीं है, बात गलत है। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न नंबर है आपका तीस, किस अंक सीमा में अभ्यर्थियों की जो संख्या है वो समान है? तो अंक सीमा यहाँ पर देखिए, अभ्यर्थियों की संख्या, तो अभ्यर्थी इतिहास और अंग्रेजी दिए हैं, तो यहाँ पर बीस से कम वाले यहाँ पर आठ हो जाएंगी, तो ये आठ है, और ये कितने हैं तो बीस, तीस से कम वाले, तो यहाँ पर तीस से कम यानी बीस और तीस के बीच जो होगा, बीस और उनतीस के बीच, चलो यहाँ पर कर लो, बीस और उनतीस के बीच यहाँ पर निकालो ठीक है, तो सब निकाल लो आप बीस उनतीस, क्योंकि उपयुक्त में से कोई नहीं भी दिया है। तो बीस और उनतीस के बीच कितने बच्चे होंगे? बारह। भाई आठ, बीस में से आठ गई बारह होगा। फिर चालीस से कम अर्थात क्या, तीस से उनतालीस के बीच पचास, यानी दोनों का बीच डिफरेंस तीस, ये हो जाएगा पच्चीस और ये हो जाएगा आपका बीस और ये होगा आपका दस। इसी तरह यहाँ कर लो आप, बीस से कम अंक पाने वाले अंग्रेजी में जो अभ्यर्थी वो दस हैं। इसके बाद ये है आपका बत्तीस और ये बाईस हो जाएगा, इन दोनों का डिफरेंस चालीस होगा। यहाँ पर आपका दोनों का डिफरेंस पंद्रह और यहाँ पर है दस का, और यहाँ पर दोनों का डिफरेंस कितना होगा पाँच, पाँच दस। तो यहीं पर आपको इसमें दिख रहा है, इसमें दस दस बराबर, बाकी सब अलग अलग बच्चे हैं। ठीक है, तो किस अंक सीमा में अभ्यर्थियों की संख्या समान दिख रही? समान अभ्यर्थियों के दस अभ्यर्थी इतिहास में भी और अंग्रेजी में भी दस अभ्यर्थी ऐसे हैं जो कि पचहत्तर से कम अंक, यानी साठ से लेकर के चौहत्तर से कम तक, यानी चौहत्तर तक जो पाने वाले हैं पचहत्तर से कम, वो जो है दस अभ्यर्थी इतिहास में भी अंग्रेजी में भी उतने ही हैं। तो दोनों संख्या किसमें समान आपको दिख रही है? पचहत्तर से कम वाले में। तो पचहत्तर से कम अर्थात सत्तर से लेकर के चौहत्तर तक बात की गई है, या साठ, यहाँ पर लिखो साठ से चौहत्तर। तो यहाँ पर उपयुक्त में से कोई नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि इसी में है। चलिए देखते हैं भाई, चलो आंसर यहाँ पर आपका डी होगा सही जवाब, उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, आगे बढ़ो। अगला प्रश्न इकतीस नंबर है कि इतिहास में पचास से कम अंक पाने वाले अभ्यर्थियों का प्रतिशत कितना है? इतिहास में, तो इतिहास में पचास से कम अंक पाने वाले अभ्यर्थी, तो पचास से कम पाने वाले अभ्यर्थी कितने ऑलरेडी? पचहत्तर हैं भाई, पचहत्तर ऐसे अभ्यर्थी हैं जो पचास से कम अंक पाए हैं। और क्लास में टोटल अभ्यर्थी इतिहास वाले कितने हैं? सौ बच्चे हैं। ठीक है, टोटल नहीं दिया है लेकिन टोटल यही होगा, क्योंकि भाई इन दोनों का डिफरेंस यहाँ पर बारह आया, इस तरह टोटल ऐड करेंगे तो सौ आएगा। तो डिवाइड बाई सौ करेंगे, परसेंट कितना आएगा? पचहत्तर परसेंट। ऑप्शन यहाँ पर सी आपका सही जवाब बन जाएगा। ठीक है, तो इस तरह आंसर आपका आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, बत्तीस नंबर प्रश्न है। प्रश्न पूछा जा रहा है कि इतिहास में तीस से उनचास के बीच अंक पाने वाले अभ्यर्थियों का अनुपात। तो इतिहास में देखो भाई, तीस से कम, यानी तीस से कम हो गया, तीस से उनतालीस तक बात कर लो, तो यहाँ पर आप देखो तीस से कम वाले कितने यहाँ पर बारह ये हो गए और तीस से कम हो गए, लेकिन आपको तीस से करना है काउंट, तो तीस से कम हो गए बारह, तीस से ज़्यादा जैसे होंगे उनतालीस तक, तो तीस से उनतालीस तक कितने अभ्यर्थी आ रहे हैं यहाँ पर, तीस से उनतालीस तक पचास माइनस बीस, तो पचास माइनस बीस कितने आ रहे हैं, तीस। इसके बाद उनतालीस के बाद आ रहा है चालीस, चालीस से लेकर के कितना उनचास तक, पचास से कम यानी उनचास तक कितने आ रहे हैं यहाँ पर, पचहत्तर माइनस पचास, पचहत्तर माइनस पचास इज इक्वल टू पच्चीस, और पच्चीस और प्लस तीस कितना होगा, पचपन। तो पचपन बच्चे हैं टोटल जो कि तीस से लेकर उनचास तक पाने वाले अंक। तो अभ्यर्थियों का अनुपात कितना होगा, तो भाई टोटल बच्चे सौ हैं तो सौ से आप डिवाइड करोगे, क्लास में टोटल सौ बच्चे हैं, अब यहाँ अनुपात जो आएगा पॉइंट फाइव, ऑप्शन यहाँ डी आपका सही जवाब बन जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और शायद ये अंतिम प्रश्न है आपके पूरा जो दिया है घटना चक्र अड़तालीस हल प्रश्न पत्र में। ठीक है, इसी के साथ आपका पूरा आपका मास्टर वीडियो के रूप में कंप्लीट हो जाएगा। सम्मिलित यानी लोअर पीसीएस से पूछा हुआ प्रश्न है, टेबल पूछा गया कि नीचे प्याज की प्रत्येक पंद्रह दिन की कीमतें दिखाई गई हैं, फरवरी के तीसरे सप्ताह में प्याज की कीमत मालूम करें। नीचे प्याज की प्रत्येक पंद्रह दिन की कीमतें दिखाई गई हैं फरवरी के तीसरे, यानी यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर बताना कि क्या होगा। अवधि दिया है, दिसंबर का पहला जो सप्ताह है यहाँ पर बीस रुपये हैं और दिसंबर के तीसरे सप्ताह में जो है वो कीमत साठ रुपया हो जाता है। इसी तरह आप जनवरी का देखोगे तो पहले सप्ताह में चालीस और फिर तीसरे सप्ताह में यहाँ पर एक सौ बीस रुपये हो जा रहा है। इसी तरह फरवरी में जाओगे तो प्रथम सप्ताह में सौ रुपये है, तो इन्हीं को आपको देख कर बताना है कि आखिर यहाँ पर तीसरे सप्ताह में क्या होगा। तो भाई हर तीसरे सप्ताह में क्या हो रहा है यहाँ पर, बीस तिहाई साठ, तीन गुना बढ़ रहा है, चार तिहाई बारह, तीन गुना यहाँ पर बढ़ रहा तो सौ तिहाई तीन सौ, तीन गुना यहाँ बढ़ेगा तो तीन सौ रुपया। तो एक तरह की रीजनिंग का प्रश्न हो गया है ना। तो ऑप्शन यहाँ पर बी आपका सही जवाब बन जाएगा। ठीक है, तो इस तरह आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसी प्रश्न के साथ पूरा का पूरा जो कंप्लीट आपका रहा है तैंतीस प्रश्न की श्रृंखला वह कंप्लीट हो जाती है। ठीक है, तो वीडियो कैसी लगी है लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किए हैं तो Online Study Kingdom आप टाइप कीजिए सिंपली आप सर्च बॉक्स में Online Study Kingdom, जो यूट्यूब चैनल का नाम वही टेलीग्राम का नाम है, ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगी दोस्त, ताकि आप मैथ का है तो आप जो है देख करके आसानी से लगा सके, प्रैक्टिस कर सके। Thanks for watching.